हाँ बच्चों, राधे राधे। हमने पिछली क्लास में चार्ज की नेचर के बारे में समझा था। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक current, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक current है क्या, उसके पहले हम एक सर्किट समझते हैं कि हमारे पास में एक रेजिस्टेंस वायर है और उसको हमने किन्हीं कंडक्टिंग वायर की मदद से एक सेल के अक्रॉस जोड़ दिया। तो सेल बैटरी, जैसा कि हम लोग देखते हैं, हमने पेंसिल सेल देखे हैं, है ना, कार में जो इंजन स्टार्ट करने के लिए बैटरी आती है, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो उसमें दो टर्मिनल होते हैं, एक होता है पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव। तो अब हुआ क्या, ये जो पॉजिटिव टर्मिनल है ये हाई पोटेंशियल पे कहलाता है और ये नेगेटिव टर्मिनल लो पोटेंशियल पे। और ये जो हमारे पास में वायर है ये कंडक्टिंग वायर है। अब हमने कंडक्टर किसे कहते हैं ये समझा हुआ है, जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मतलब वो आउटर मोस्ट ऑर्बिट के electron जो एटम को छोड़ के जा सकें दूसरे एटम में, ठीक है। तो इस कंडक्टिंग वायर में potential difference अप्लाई करने पर कौन है जो मूव कर सकता है? electron. भैया प्रोटॉन क्यों नहीं मूव करते? अपने को मालूम है, अपन ने पिछले क्लास में पढ़ा था कि प्रोटॉन तो न्यूक्लियस के अंदर है। तो जो फ्री electron होंगे वो यहां से मूव करेंगे लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ, ठीक है। तो फ्री electron लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ फ्लो करते हैं और इसकी वजह से जो current फ्लो होता है हम उसको इलेक्ट्रॉनिक current कहते हैं। अब current इलेक्ट्रिसिटी के पढ़ने के पहले साइंटिस्ट वगैरह ने फ्लूइड्स के बारे में पढ़ा था, हीट के बारे में पढ़ा था। तो वहां पर यह मालूम पड़ता था कि फ्लूइड जो लिक्विड होता है हमेशा अपने हाई लेवल से लो लेवल की तरफ फ्लो होता है। मतलब आपने दो कंटेनर को अगर कम्युनिकेशन में रखा तो लिक्विड जिसमें ज़्यादा लेवल पे होगा वो अपने ज़्यादा लेवल से कम लेवल की तरफ फ्लो होता है, ठीक है। इसी तरह से हीट का फ्लो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर पे होता है। लेकिन यहां पर जो current फ्लो हो रही है इलेक्ट्रॉनिक current, वो लो टू हाई पोटेंशियल पे जा रही है, तो अब तक से उल्टा हो गया। तो उन्होंने फ्लूइड के फ्लो के कन्वेंशन को और हीट के फ्लो के कन्वेंशन को मानने के लिए ऐसा कहा कि कन्वेंशनल current जो है, मतलब पॉजिटिव चार्ज का फ्लो, कन्वेंशनल current जो है हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो होती है। तो ध्यान रखें, इलेक्ट्रिक सर्किट में वास्तव में जो फ्लो होते हैं वो फ्री electron होते हैं, लेकिन हम फ्लो के कन्वेंशन को बनाए रखने के लिए, जैसा कि हमने हीट और फ्लूइड में देखा था, हम यहाँ पर भी कन्वेंशनल current कंसीडर करते हैं, जो कि हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो होती है। ठीक है, अब हम समझते हैं आ, कि current को डिफाइन कैसे करें। मान लीजिए अपने पास में कंडक्टिंग वायर है, हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि एक क्रॉस सेक्शन है और उस क्रॉस सेक्शन से डेल्टा टी टाइम में डेल्टा क्यू चार्ज फ्लो हो रहा है, या फिर वायर के किसी एक पॉइंट से delta Q charge delta T time में फ्लो हो रहा है। तो अगर डेल्टा टी टाइम में डेल्टा क्यू चार्ज फ्लो हुआ तो यूनिटरी मेथड से यूनिट टाइम में जो चार्ज फ्लो होगा वो rate of flow of charge कहलाएगा। ठीक है, तो अब देखिए rate of flow of charge को कैसे डिफाइन करें बच्चे, तो I equal to क्या हो गया, delta Q by delta T. ये कैसे आया, यूनिटरी मेथड से, कि भाई डेल्टा टी टाइम में जो चार्ज फ्लो हुआ वो डेल्टा क्यू है, तो यूनिट टाइम में delta Q by delta T. ठीक है, तो इसको हम क्यू को एन ई लिख सकते हैं, और जहां पर एन क्या है, ध्यान रहे नंबर ऑफ ट्रांसफर्ड electron जो फ्लो करके जा रहे हैं, ये उनकी बात हो रही है। अब इसके यूनिट की बात करें, चार्ज का यूनिट क्या होता है बेटा, कुलाम हमने पढ़ा है, और टाइम का यूनिट क्या होता है, सेकंड। तो इसका यूनिट जो हो गया कुलाम पर सेकंड, जिसको नाम दिया जाता है एम्पियर। अब हम एक एम्पियर को कैसे डिफाइन करें, देखिए जब भी फिजिक्स में डेफिनेशन की बात आए सब चीजों को यूनिट कर दीजिए। तो जैसे टाइम है तो टाइम को वन सेकेंड कर दीजिए, चार्ज है तो चार्ज को वन कुलाम कर दीजिए। तो अगर किसी सर्किट के किसी पॉइंट से एक सेकंड में एक कुलाम चार्ज फ्लो होता है तो उसे हम एक एम्पियर current कहेंगे। ठीक है, तो अब हम बात करें एक एम्पियर current को डिफाइन करना है, तो हमने पढ़ा ही था अभी, है ना, कि if one coulomb of charge is passing through a point in one second, then current is said to be one ampere. ठीक है ना, तो अगर एक सेकंड में एक कुलाम चार्ज फ्लो होता है तो current एक एम्पियर कहलाती है। एक छोटा सा न्यूमेरिकल करते हैं जिससे थोड़ा सा क्लियरिटी और बढ़े। How many electrons are passing through a point in a circuit if 1 ampere current is flowing for 5 second? तो देखिए आपको current दिया हुआ है, है ना, टाइम दिया हुआ है, आपसे पूछ रहा है कि कितने electron जा रहे हैं, तो Q को हम N E लिखते हैं, तो हमें यहां पर N find करना है बच्चे।
तो N equal to I T by E, I कितना है? वन एम्पियर, टी कितना है? फाइव सेकेंड, स्मॉल ई क्या होता है? वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम। तो ये हो गया। अब हम इस एम्पियर को कुलाम पर सेकंड लिख सकते हैं, तो इस कुलाम से ये खत्म, सेकंड से सेकंड खत्म। तो हमारे पास में क्या बचा बेटा? Five five upon one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। तो हमने पहले ही पढ़ा था बेटा, one upon one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन को six point two five into ten की पावर एटीन लिख सकते हैं। तो हमारे पास में अगर किसी सर्किट से एक एम्पियर current पाँच सेकंड के लिए फ्लो होती है, उसका मतलब है उस पॉइंट से इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं। अब एक और सवाल करते हैं। Find the amount of charge passing through a point in six second if one ampere current is flowing. तो अपने आप में formula I equal to Q by T, तो Q equal to I T. I है हमारे पास में 1.5 एम्पियर, टाइम है 6 सेकेंड, तो ये हमारे पास में हो गया 9 कुलाम। तो हमने जो current की डेफिनेशन से पढ़ा अब तक, उससे हम ये पार्ट कर सकते हैं। हमारे एग्जाम्पल जो हैं 12.1 हो जाएगा पेज नंबर 200 पर बुक का। इसी तरह से पेज नंबर 200 पर क्वेश्चन नंबर 1 2 3 सब हो जाएंगे। अब देखिए हम ये ग्राफ से समझते हैं। मान लीजिए आपको चार्ज और टाइम में ग्राफ दिया है, और ये ग्राफ कैसा दिया है बेटा? स्ट्रेट लाइन दिया है, है ना। जब ग्राफ इस तरह का स्ट्रेट लाइन होता है उसको लीनियर कर्व कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमें बोला है कि भाई अपने को दो सेकंड से तीन सेकंड के बीच में current निकालो, या हो सकता है अपने को इतने पार्ट में, मतलब एक सेकंड से तीन सेकंड का current पूछे। तो इसमें क्या है, current का फॉर्मूला सीधा सीधा I equal to delta Q by delta T. तो हम तीन सेकंड पे देखें कितना चार्ज है, दो सेकंड पे देखें कितना चार्ज है। तो यहाँ पर इस ड्यूरेशन में कितना चार्ज फ्लो हुआ, तीन कुलाम, और ये है वन सेकंड। तो देखिए अपन ने जैसे कि ये ट्राइंगल लिया, ठीक है ना, तो इस ट्राइंगल का ये वाला साइड अपन मेजर कर सकते हैं जो थ्री कुलाम है और टाइम वन सेकेंड है, ठीक है। इसी तरह से अपन एक बड़ा ट्राइंगल लिया, ये वाला। तो इस ट्राइंगल में देखो बच्चे, अगर ये वाला लेता हूं तो ये दो सेकंड है, कॉरस्पॉन्डिंग परपेंडिकुलर जो आएगा वो सिक्स सेकंड। अब चूंकि ये एक स्ट्रेट लाइन ही है, है ना, तो ये एंगल और ये एंगल सेम होगा क्योंकि हमने टाइम एक्सिस के पैरेलल लाइन ली थी। तो अगर हम स्ट्रेट लाइन कर्व की बात करें तो भले आप छोटा वाला ट्राइंगल लो तो उसमें भी देखो tan theta three by one आ रहा है जो कि थ्री एम्पियर है। बड़े वाले के हिसाब से देंगे तो ये सिक्स कुलाम है, ये टू सेकेंड है, उससे भी आंसर थ्री एम्पियर ही आएगा। तो यहाँ पर इक्वल टाइम में इक्वल चार्ज फ्लो हो रहा था, तो इस तरह का अगर charge time curve straight line है तो इस तरह की current कांस्टेंट current कहलाती है, यूनिफॉर्म current कहलाती है। अभी हम ग्राफ के एक और बात करें, जैसे मान लीजिए अब ये जो अपने पास में कर्व आ रहा है ये लीनियर नहीं है, ठीक है। तो टी वन टाइम पर चार्ज कितना, Q one, T two time पे चार्ज कितना, क्यू टू। तो अगर हम यहाँ पे ट्रायंगल बनाते हैं तो हमारे पास में ये ट्रायंगल बनेगा बेटा delta Q by delta T. तो ये जो कर्व था ये स्ट्रेट लाइन नहीं, कर्व्ड है, है ना। तो यहाँ पर ये जो लाइन आएगी अब, ये लाइन, ये लाइन इस कर्व की कॉर्ड कहलाती है। तो यहाँ पर जब हम देखेंगे तो ये डेल्टा क्यू है बच्चे, ये डेल्टा टी है। तो इस कॉर्ड का स्लोप है ना, तो इस कॉर्ड का स्लोप जो होगा वो एवरेज current देगा। तो एवरेज current हमारे पास में क्या हो गया, delta Q by delta T. अब मान लीजिए हम टाइम टी टू छोटा लें, है ना, तो ये जो किसी इंस्टेंट की बात करेंगे, ये टेंजेंट है, तो चार्ज टाइम कर्व के किसी पॉइंट पर टेंजेंट का स्लोप इंस्टेंटेनियस current को रिप्रेजेंट करता है। ये हमें ध्यान रखना होगा। आ, वैसे हम इसके बारे में थोड़ा हायर क्लास में और पढ़ेंगे, ठीक है। अब हमने यहाँ तक समझ लिया। अब आगे बात करते हैं कि चार्ज के फ्लो होने का कारण क्या है। जैसे देखिए अपन ने यहाँ पे सर्किट की बात करें तो इस सर्किट में किस चीज की वजह से चार्ज फ्लो हो रहा था, वो था सोर्स, ठीक है। तो बैटरी हुआ, सेल हुआ, ये क्या प्रोवाइड करता है जिसकी वजह से current फ्लो होती है, चार्ज फ्लो होता है। तो cause of flow of charge is potential difference. इसके आगे हम potential difference के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे बेटा। राधे राधे।